नमस्कार, मैं हूं देवांजलि मोइत्रा। नागरिकता संशोधन बिल लोकसभा के बाद बुधवार को Rajya Sabha से भी पास हो गया। Modi सरकार के इस बिल को एन डी ए में शामिल सभी दलों ने समर्थन दिया। कभी बी जे पी के साथ रही शिवसेना ने कांग्रेस के साथ सरकार चलाने के बावजूद इस बिल के लिए Modi सरकार का साथ दिया। तो वहीं Bihar के मुख्यमंत्री Nitish कुमार की पार्टी जनता दल यूनाइटेड यानी JDU ने भी दोनों सदन में नागरिकता संशोधन बिल का समर्थन किया, जिससे ये बिल पास हो गया। इस बिल के पास होने के बाद से ही तमाम Modi विरोधियों में जैसे खलबली मची हुई है। सबसे ज्यादा Lalu Yadav की पार्टी RJD और उनके समर्थक परेशान हुए जा रहे हैं, वो भी इसलिए कि Nitish कुमार ने इस बिल का समर्थन क्यों किया। RJD कांग्रेस के साथ मिलकर भी बिल नहीं रोक पाई, तो वहीं JDU Modi का साथ देकर बिल पास करा लिया। बिल पास होते ही सोशल मीडिया पर Nitish का विश्वासघात ट्रेंड कराया जाने लगा। ट्विटर यूजर दिलीप मंडल ने Nitish कुमार पर तंज मारते हुए ट्वीट किया, Nitish का विश्वासघात एक सबक है, हमें दुश्मनों से शिकायत नहीं, जिन्होंने सेक्युलरिज्म की दुहाई देकर वोट लिए थे वे कैसे पलट गए। RJD नेता Tejaswi Yadav ने ट्वीट किया, गांधी, लोहिया, जे पी, कर्पूरी और लालू के Bihar को आर एस एस भाजपा संग मिलकर Nitish कुमार ने सावरकर, गोलवलकर और गोडसे का Bihar बना दिया है। नागरिकता संशोधन बिल और NRC के काले कानून के विरुद्ध अभी पटना में धरना प्रदर्शन हो रहा है। RJD नेता तनवीर हसन ने ट्वीट किया, ये Nitish कुमार की नैतिकता जो अब शून्य के नीचे ही बची हुई है कि हार है। नीतीश जी ने जिस तरह हर गंभीर मुद्दे पर दो मुहा रूप दिखाया, उससे Bihar की जनता में नाराजगी का माहौल है। अब भाजपा भी उन्हें लात मारेगी और जनता भी। इसीलिए तो Nitish का विश्वासघात ट्रेंड हो रहा है देश भर में। खुद RJD के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया, सोचो समाजवाद के चोले में लिपटे कट्टर संघी Nitish कुमार ने सेक्युलरिज्म के नाम पर ताउम्र अल्पसंख्यकों को ठगने का काम किया है। जब संविधान में यकीन करने वाले न्यायप्रिय लोगों को अपनी वफादारी का परिणाम चाहिए था, तब ये गिरगिट की तरह रंग बदल गए। तौबा तौबा, Nitish का विश्वासघात। Bihar यूथ RJD अध्यक्ष कारी शोएब ने ट्वीट किया, हम असल भारतीय और बिहारी हैं और हम दावे के साथ कह सकते हैं कि Nitish कुमार का डी एन ए बिहारी नहीं हो सकता। ट्विटर यूजर मेहताब आलम ने ये तस्वीर पोस्ट करते हुए Nitish कुमार को पलटू राम बताया। RJD प्रवक्ता अरुण कुमार यादव ने ट्वीट किया, Nitish कुमार ने भारत के संविधान और भारत के गंगा जमुनी तहजीब को ध्वस्त करने वाला CAB काला कानून का समर्थन कर एक बार फिर सिद्ध कर दिया, हम आर एस एस, बी जे पी और गोडसेवादी हैं।
सिर्फ RJD ही नहीं, Nitish कुमार और लालू की जोड़ी को साल दो हज़ार पंद्रह में चुनाव जिताने वाले प्रशांत किशोर ने भी बिल का समर्थन करने के लिए Nitish कुमार पर हमला बोला है। JDU के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रशांत किशोर ने ट्वीट किया, इस बिल का समर्थन करने से पहले JDU नेतृत्व को उन लोगों के बारे में सोचना चाहिए था जिन्होंने दो हज़ार पंद्रह में पार्टी पर भरोसा और विश्वास जताया था। लोकसभा में नागरिकता संशोधन विधेयक का समर्थन करने के बाद पार्टी के अंदर विरोध के स्वर मुखर होने के बावजूद JDU ने Rajya Sabha में भी इस बिल का समर्थन किया। Rajya Sabha में JDU के सदस्य Ramchandra Prasad Singh ने कहा कि उनकी पार्टी इस बिल का पूरा समर्थन करती है। उन्होंने कहा कि ये बिल बहुत स्पष्ट है, यह हमारे तीन पड़ोसी देशों से उत्पीड़ित अल्पसंख्यकों को नागरिकता देता है, लेकिन यहाँ हमारे भारतीय Muslim भाइयों पर बहस चल रही है। रामचंद्र प्रसाद ने अपने धुआंधार भाषण से नागरिकता संशोधन बिल का विरोध करने वाली कांग्रेस और RJD समेत तमाम दलों को मुंहतोड़ जवाब दिया।
बहुत बहुत धन्यवाद उपसभापति महोदय। मैं इस बिल का समर्थन करता हूं और मैं तो बड़ा ही एक तरह से विस्मय की स्थिति में था कि बिल किस चीज़ पर है और चर्चा किन किन चीज़ों की हो गई। बिल बहुत ही स्पष्ट है। जो जावेद अली खान साहब कह रहे थे कि जो तीन हमारे नेबरिंग कंट्रीज हैं और वहाँ के जो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं और जिनके साथ रिलीजन के आधार पर प्रोसिक्यूशन हुआ है और वो हमारे देश में आकर के शरण लिए हुए हैं, उनको नागरिकता देने की व्यवस्था है। सीधे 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 इतना ही है, लेकिन बातें क्या हो रही है? बात हो रही है हिंदुस्तान में जो हमारे अल्पसंख्यक समाज के भाई लोग हैं उनके बारे में चर्चा हो रही है। और हमारे साथी चर्चा क्या कर रहे हैं कि साहब प्रियम्बुल का वायलेशन हो रहा है। सब बड़े बड़े वकील हैं, लेकिन हम लोग भी पढ़े लिखे लोग हैं। प्रियम्बुल में पढ़े, उसमें लिखा हुआ है कि किसको दिया जाएगा, जो Citizen है। ये तो Citizen बिल की भी बात हो रही है। और आनंद शर्मा जी कह रहे थे आर्टिकल पंद्रह, आर्टिकल पंद्रह सिर्फ और सिर्फ जो हिंदुस्तान का नागरिक है, Citizen, वही उसको अवेल करता है। आर्टिकल चौदह की बात है तो सब जानते हैं उसमें कि रीजनेबल क्लासिफिकेशन जो है, जिसमें इंटेलिजिबल जो डिफरेंशियल है और सब्सटेंशियल जो डिस्टिंक्शन है, उसका बहुत ही स्पष्ट मतलब है। और उसी के आधार पर अपने देश में बहुत कानून बने हैं और ये कानून बना है। तो इसलिए हम लोग इसका, हमारी पार्टी इसका समर्थन करती है। हमारे डेरेक ओब्रायन साहब ने एक बात कही मोरालिटी की बात कही तो मैं जरा उस पर आना चाहूंगा। मैं भी इतिहास का विद्यार्थी रहा हूं। वो बात कर रहे थे नाजी का, जर्मनी का, तो जो कंसंट्रेशन कैंप था उसी देश में था, कोई बाहर से लोग नहीं आ रहे थे। और यहां ऐसी कोई बात हो ही नहीं सकती। हमारा देश एक रिपब्लिक है। और जो फिगर दे रहे थे हमारे नड्डा साहब, आप फिगर को देखिए ना, हमारे देश में जितने भी नागरिक हैं सबको समान अधिकार है और सबको आगे बढ़ने का अधिकार है। और यही कारण है कि इस देश में एक नहीं तीन तीन राष्ट्रपति Minority समाज से हुए, चीफ जस्टिस हुए। लेकिन बगल के देशों में देख लीजिए तो हिंदुस्तान के लोगों को कहीं से भी उनके मन में भय क्यों डालते हैं? हिंदुस्तान की अपनी एक संस्कृति रही है। यहां एक हमारे यहां आप डर किस चीज से हैं, बार बार बोल रहे हैं, चर्चा कर देते हैं NRC. अरे सी से जरा आगे भी बढ़िए, सी के आगे डी होता है। तो हम लोगों का एजेंडा होगा नेशनल रजिस्टर ऑफ डेवलपमेंट। और डेवलपमेंट किसके लिए करेंगे? जो इस देश के नागरिक हैं। जो इस देश का नागरिक नहीं है उसके लिए क्या डेवलपमेंट करना है? और जहां तक मॉरलिटी JDU की बात है, ढेरे कोबराइन साहब, आपने एक बात कही, उसको बुरा मत मानिएगा। आपकी नेता बहुत संघर्षशील हैं, बहुत एजिटेशन करती हैं, लेकिन हम लोग Bihar के लोग उनका एक एजिटेशन बराबर याद रखते हैं। और वो तब जब हमारा हाजीपुर में रेलवे का जोन बन रहा था और मुगल सराय को लिया जा रहा था, तो आपके नेता क्या कर रहे थे? आप जरा देख लीजिए, ईस्टर्न रेलवे कलकत्ता में आपका कितना जोन था, जब वहां पर आ रहा था कितना विरोध किया गया। जो हमारे ग्रामीण इलाके में जो स्टेशन होते थे वहां कौन कर्मचारी होते थे? तो देखिए यहां सब लोग स्टेशन करते हैं, अपने लिए, अपने प्रदेश के लिए करना चाहिए। दूसरी बात आपको मैं बता दूं कि आज चौदह साल से बीच बीच में बीस महीना छोड़ दीजिए, Bihar में एन डी ए की सरकार है, आप जाकर के देख लीजिए, पता कर लीजिए और चले जाइए अल्पसंख्यक इलाकों में खास करके। वो यही बोलेंगे कि यहां नीतीश बाबू के नेतृत्व में एन डी ए सरकार काम करे, आगे भी काम करे। क्यों बोलते हैं ये? मैं आपके सामने दो तीन बात रख देना चाहता हूं, क्योंकि आपने हमारी मॉरलिटी को क्वेश्चन किया है। आप मदरसा जानते हैं? उन्नीस सौ चौबीस में मदरसा का इंस्टीट्यूशन शुरू हुआ, दो हज़ार पांच में हमारी सरकार बनी जब हम लोग एन डी ए में साथ में आए। आपने इक्यासी सालों में सिर्फ ग्यारह सौ अट्ठाईस मदरसे बनाए और एन डी ए की सरकार ने एक कलम से एक बार में चौबीस सौ साठ मदरसे बनाए। जब मदरसा के टीचर थे, आपकी सरकारें थी, वहां कितना पैसा देते थे? दो से तीन हजार। आज आप देख लीजिए एन डी ए की सरकार है, सातवां वेतन आयोग दे रहे हैं पचास से साठ हजार।
वहां पर क्या था, आप किस प्रकार से डराते थे? उनके जो पूरे के पूरे पूरे के पूरे जो कब्रिस्तान थी उसको क्या भाल बना रखा था, आप जाके पता कर लीजिए।
आप चेयर,
छह हजार से ज्यादा कब्रिस्तानों की घेराबंदी कराई जा चुकी है। तो जो कब्रिस्तानों की सुरक्षा करे वो तो हो गया कॉम्युनल, और जो सुरक्षा ना करे वो हो गया सेकुलर। और और ये भी जान लीजिए, आप ये भी जान लीजिए, ये भी जान लीजिए, मॉरलिटी की बात हो रही है।
कृपया प्लीज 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 अपनी जगह बैठ कर ना बोले।
जो पहले की सरकारें थी, बजट देख लीजिए अल्पसंख्यक कल्याण का, मात्र दो पॉइंट सेवन फाइव करोड़, और आज देख लीजिए नौ सौ करोड़ से ज्यादा है। हमको क्या मॉरलिटी देखना है? चौदह साल से हमारी वहां सरकार एन डी ए की चल रही है, एक भी घटना बता दीजिए जहां की जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर कोई इस तरह की बात हुई हो। अभी बी पी एस सी का रिजल्ट, अभी बी पी एस सी का रिजल्ट दो टर्म पहले का जो हुआ पता कर लीजिए, कितने हमारे अल्पसंख्यक बच्चे उसमें सब सेलेक्ट हुए हैं। और एक बात मैं आपको और बता दूं, केंद्र में भी जरा पता कर लीजिए, मैं तो उन्नीस सौ चौरासी बैच का आई ए एस अफसर रहा, मेरे बैच में मात्र, मैं किसी धर्म का नाम नहीं लेता लेकिन यहां लेना पड़ रहा है, एक Muslim साथी था, एक सौ छियालीस में एक। और आप दो हज़ार चौदह बैच, पंद्रह बैच, सोलह बैच, सत्रह बैच, अठारह बैच का रिजल्ट आ गया है, जाके पता कर लीजिए। तो क्यों इस देश को डरा रहे हैं कि सर आपका कोई जगह नहीं है? उनकी पूरी जगह है, उनके पास मेरिट है, किसी भी स्थान को प्राप्त करेंगे। आज कश्मीर का मुद्दा उठता है यूनाइटेड नेशंस में, हमारा केस वहां कौन प्लीड करता है, कौन किस समाज का हमारा अफसर है जो प्लीड करता है? इसलिए इस देश में हम लोग क्यों किस तरह की चर्चा कर रहे हैं, क्या नैरेटिव बना रहे हैं? नैरेटिव यह होना है कि कैसे हमारा देश, आप ठीक कह रहे थे कि फाइव ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी हो, ये एजेंडा होना है। इसके लिए पूरा का पूरा जो समाज है, किस तरह से लोगों में भाईचारा रहे, लोगों में बंधुत्व रहे, सब लोग आगे मिलकर के चले, और इससे ही हमारा देश आगे बढ़ेगा। और इस बिल में ऐसी कोई बात नहीं है। और ये बिल्कुल आश्वस्त करना चाहेंगे हम तो Bihar के, और मैं जरूर इस बात को सुनिश्चित कराना चाहूंगा कि इस देश में धर्म के नाम पर किसी के साथ किसी प्रकार का अन्याय होगा तो हम लोग कोई पीछे रहने वाले हैं, कभी नहीं पीछे रहने वाले। और यही इस देश की खासियत है, ये देश का बहुत बड़ा गौरवशाली इतिहास है। और हम सब लोगों को ये मिलकर के चलना है कि एक सौ तीस करोड़ जो लोग हैं वो सब हिंदुस्तानी हैं, सबको बराबर का अधिकार है, सबको बराबर का आगे बढ़ने का अधिकार है और सबको बराबर हक मिलेगा। इसी के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।